नमो नमः। Madhyamik Shiksha Vibhag उत्तर प्रदेश द्वारा समायोजितायां संस्कृत कक्षायां भवतां सर्वेषां छात्राणां हार्दिकं स्वागतम्। अहमस्मि डॉक्टर शालिग्राम त्रिपाठी, अध्यापकः, राजकीय इंटरमीडिएट कॉलेज प्रयागराजस्य। आइए आज हम लोग कक्षा नौवीं की संस्कृत पाठ्यपुस्तक के अंतर्गत व्याकरण भाग से धातु रूपों का अध्ययन करेंगे। पाठ परिचय। उपर्युक्त प्रकरण के अंतर्गत धातु रूप एवं लकारों से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसके लिए तीन अंक निर्धारित हैं। जिस शब्द के द्वारा किसी काम के करने या होने का बोध होता है, उसे क्रिया कहते हैं। जैसे बालकः पुस्तकं पठति, में पठति से पढ़ने के काम का बोध होता है, अतः पठति क्रिया है। जैसे बालकः पत्रम लिखति, पत्रम लिखति में पत्र लिखने का बोध हो रहा है, लिखने की क्रिया का, अतः लिखति यह क्रिया है। पठति, लिखति, क्रीडति इत्यादि क्रियापदों की प्रकृति या मूल है पठ, लिख, क्रीड आदि। इसी प्रकृति या मूल को धातु कहते हैं। अंग्रेजी में उसी को रूट कहा जाता है। क्रिया के दो भेद हैं, सकर्मक क्रिया तथा अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया अंग्रेजी में ट्रांजिटिव वर्ब कहा जाता है। ये वे क्रियाएं हैं जिनका अपना कर्म होता है। क्रिया के पूर्व क्या या किसको लगाकर प्रश्न करने पर मिलने वाला उत्तर कर्म होता है। जैसे रामः पुस्तकं पठति, वाक्य में पठति क्रिया है। यदि हम प्रश्न करेंगे किम पठति, क्या पढ़ता है, तो प्रश्न का उत्तर मिलता है पुस्तक। तो यह शब्द पुस्तक, यह शब्द इस क्रिया का कर्म है। इसी से यह सिद्ध होता है कि यह क्रिया सकर्मक है।
अकर्मक क्रिया इंट्रांजिटिव वर्ब। अकर्मक क्रियाओं का अपना कोई कर्म नहीं होता है। जैसे रामः सेते में किम सेते यदि यह प्रश्न करते हैं तो उत्तर प्राप्त नहीं होता। क्या सोता है इसका उत्तर हमको नहीं मिल रहा। जैसे उधर किम पठति, क्या पढ़ता है इस क्रिया में, इस वाक्य में उत्तर मिल गया था, पुस्तक पढ़ रहा है। लेकिन किम सेते इस क्रिया में उत्तर के रूप में कर्म शब्द नहीं मिल रहा है, इसलिए यह क्रिया अकर्मक है। अधोलिखित अधोलिखित श्लोक से हम अकर्मक तथा सकर्मक सामान्य रूप से समझ सकते हैं। सम, सकर्मक क्रियाएँ कौन है तथा अकर्मक क्रियाएँ कौन है, इसके बारे में हम इस श्लोक के द्वारा ठीक प्रकार से समझ सकते हैं। जैसे लज्जा सत्ता स्थिति जागरणम वृद्धि क्षय भय जीवित मरणम शयन क्रीड़ा रुचि दीप्त्यर्थम धातुगणम तम कर्मक माहुः। देखें, लज्जा अर्थ वाली धातु, सत्ता अर्थ वाली, स्थिति अर्थ वाली धातुएँ, जागरण अर्थ वाली धातुएँ, वृद्धि, क्षय, भय, जीवन, मरण, शयन, क्रीड़ा, रुचि, दीप्ति अर्थात चमकना, चमकने अर्थ वाली धातुएँ अकर्मक हैं। शेष धातु सकर्मक मानी जाती है। हम अन्य भाषाओं के, की धातुओं को भी जानने के लिए हम इस श्लोक के सहारे हम यह जान सकते हैं कि कौन सी धातु अकर्मक है तथा कौन सी सकर्मक है। जिसमें क्या का उत्तर मिल जाता है वह सकर्मक और जिसमें क्या का उत्तर नहीं मिलता वह अकर्मक। लकार परिचय। क्रियापदों से विभिन्न कालों और आज्ञा विधि आदि अर्थों की सूचना मिलती है। इनके सूचक उपायों को लकार कहा गया है। ये लकार संख्या में दस हैं, पर हम लोगों के पाठ्यक्रम में प्रमुख पाँच लकार ही निर्धारित हैं, जो हैं लट, लोट, लंग, विधिलिंग तथा लृट। सामान्य ज्ञान के लिए हम दस लकार देखें। दस लकार ये होते हैं: लट, लिट, लुट, लृट, लेट, लोट, लंग, लिंग, लुंग तथा लृंग। यह लकार तो दस हैं। इन दस लकारों का तीन कालों के अंतर्गत प्रयोग होता है। काल तीन ही हैं, वर्तमान काल, भूतकाल तथा भविष्य काल। तो इन दस लकारों का किस किस लकार का किन कालों में प्रयोग होता है ये देखेंगे। इसके लिए यह श्लोक याद करना उचित होगा। देखें, लट वर्तमाने लेट वेदे भूते लंग लुंग लिटस्तथा विद्याशिषोस्तु लिंग लोटौ लुट लृट लृंग च भविष्यतः। लट लकार का प्रयोग वर्तमान काल के लिए किया जाता है और लेट लकार का प्रयोग केवल वेद में होता है, लोक में नहीं होता। भूतकाल में तीन लकारों का प्रयोग होता है, लंग, लुंग तथा लिट। विद्याशिषोस्तु लिंग लोटौ, विधि और आशीर्वाद अर्थ में लिंग तथा लोट लकार का प्रयोग होता है। भविष्य काल के लिए लुट, लृट तथा लृंग लकार का प्रयोग किया जाता है। हमारे जो पाठ्यक्रम में निर्धारित हैं प्रमुख पाँच लकार, उनको देखेंगे। लट लकार का प्रयोग वर्तमान काल के लिए, लोट लकार का प्रयोग आज्ञार्थक, किसी को आज्ञा देने के लिए, लंग लकार का प्रयोग भूतकाल के लिए, विधि लिंग का प्रयोग विधि प्रार्थना आदि अर्थात चाहिए अर्थ में इसका, इस लकार का प्रयोग किया जाता है। लृट लकार का प्रयोग भविष्य काल के लिए किया जाता है। क्रिया के प्रकार। क्रियाएँ तीन प्रकार की हैं, परस्मैपदी क्रियाएँ, आत्मनेपदी क्रियाएँ तथा उभय उभयपदी क्रियाएँ। परस्मैपदी, जिन धातुओं के अंत में ती, तह, अंति आदि प्रत्ययों को जोड़ा जाता है उन्हें परस्मैपदी धातुएँ कहते हैं।
क्रिया के व्यापार का परिणाम कर्ता को ना प्राप्त होकर किसी अन्य को प्राप्त होता है, वह परस्म वह परस्मैपदी धातु है, जैसे पठति। परस्मै माने दूसरे के लिए पद, शब्द। तो जो क्रि, जिन क्रियाओं का प्रयोग दूसरे के लिए किया जा, किया जाता है, वह परस्मैपदी धातुएँ हैं। अब देखें आत्मनेपदी। जब क्रिया के व्यापार का परिणाम कर्ता तक ही सीमित रहता है, वहाँ क्रिया का आत्मनेपदी रूप प्रयुक्त होता है। जैसे लभते, इनमें धातुओं के अंत में ते, एते, अंते आदि प्रत्यय जोड़े जाते हैं। आत्मनेपदी अर्थात अपने लिए पद, शब्द या क्रिया अपने लिए जिनका प्रयोग किया जाता है वे आत्मनेपदी धातुएँ हैं, और दूसरे के लिए जिन धातुओं का प्रयोग किया जाता है वह परस्मैपदी धातु हैं। पहले परंपराएँ थी, इसीलिए हम जब संकल्प बोलते हैं बोलते हैं तो अपने लिए जब करना होता है तो बोलते हैं अमुक कर्म अहम करिष्ये, मैं यह काम करूँगा, करिष्ये अपने लिए। और जब दूसरे के लिए पंडित जी बोलते हैं तो उसमें लिखते हैं अमुक यजमानस्य कृते अमुक कर्म अहम करिष्यामि, मैं यह कर्म करूँगा दूसरे के लिए जिससे उसको लाभ मिले। तो अब वह परंपरा नहीं है। धीरे धीरे अब परस्मैपदी धातुओं का हम अब स्वयं के लिए भी करने लगे हैं। उभयपदी धातुएँ, संस्कृत में कुछ धातुएँ ऐसी भी हैं जिनमें ये दोनों प्रत्यय आते हैं, अतः उन्हें उभयपदी धातु कहा जाता है। जैसे करोति कुरुते, इसमें ती प्रत्यय लगा है और ते भी लगा है। तो ऐसी धातुएँ हैं कुछ जो परस्मैपदी भी होती हैं तथा आत्मनेपदी में भी उनके रूप चलते हैं। तो करोति कुरुते, नयति नयते, जयति जयते। पुरुष, क्रियाओं के तीन पुरुष होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष तथा उत्तम पुरुष। फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन तथा थर्ड पर्सन। देखें उत्तम पुरुष के लिए, उत्तम पुरुष की जो क्रियाएँ हैं उनके लिए अहम, आवाम, वयम का प्रयोग किया जाता है तथा मध्यम पुरुष के क्रियाओं के लिए त्वम, युवाम, यूयम का प्रयोग किया जाता है। शेष जो शब्द हैं, इनके अलावा अहम आवाम वयम त्वम युवाम यूयम, इसके अलावा जितने प्रथम पुरुष में सारे शब्द, जैसे सह तौ ते, बालकः बालकौ बालकाः, बालिका बालिके बालिकाः, सभी के लिए प्रथम पुरुष का प्रयोग होता है। फिर से देखें, अहम आवाम वयम के साथ उत्तम पुरुष की क्रिया का ही प्रयोग होगा। त्वम युवाम यूयम के साथ मध्यम पुरुष की क्रिया, जैसे पठसी पठता, पठत का ही प्रयोग होगा, तथा अन्य के लिए प्रथम पुरुष का प्रयोग किया जाता है। वचन, तीन वचन है, एक वचन, द्विवचन तथा बहुवचन। एक के लिए एक की विवक्षा में एक वचन, दो लोग हों तो द्विवचन, जैसे बालकः, दो के लिए बालकौ द्विवचन हो गया, तथा बहुत से लोगों के लिए बहुवचन, जैसे बालकाः। धातु गण, उन अनेक धातुओं के समूह को गण कहते हैं जिनमें एक विकरण प्रत्यय होता है। संस्कृत में विकरण प्रत्ययों के आधार पर समस्त धातुओं को दस गणों में बांटा गया है। प्रकृति, धातु और प्रत्यय तिंग के बीच में आने वाले उप प्रत्यय को विकरण कहा जाता है। प्रत्येक गण की प्रथम धातु के नाम पर प्रतिगण का नाम किया गया है। गण अधोलिखित हैं, ये गण हैं, जैसे भुआदि गण की पहली धातु भू है, इसलिए उसका नाम पड़ गया भुआदि। अदादि गण का है पहला, पहली धातु अद, इसलिए उसका नाम अदादि गण पड़ गया। इस प्रकार से दस गण हैं, आप इस श्लोक के माध्यम से जान सकते हैं। भुआद्यदादि जुहोत्यादिर दिवादि स्वादिरेव च तुदादिश्च रुधादिश्च तनुक्रियादिचुरादयः। भुआदि, अदादि, जुहोत्यादि, दिवादि, स्वादि, तुदादि, रुधादि, तनादि तथा क्रियादि। इस प्रकार ये दस गण हैं। आइए आज हम लोग पठ, गम, अस, शक तथा प्रच्छ धातुओं के परस्मैपदी रूप पांच लकारों में सरलता पूर्वक लिखना सीखेंगे। समझ करके आप अत्यंत सरलता के साथ इन धातु रूपों को समझ सकते हैं, लिख सकते हैं, कोई रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। देखें, लट लकार वर्तमान काल के लिए नियम है, ये जो हम ऊपर बताया गया है विकरण प्रत्यय, तो विकरण प्रत्यय आ लगा है, इसलिए ती के पहले हमने पहले से लिख दिया अति, तह के पहले लिख दिया अ, अतः, अंति। तो सब में ये विकरण प्रत्यय लगाने के बाद ये नियम बनाए हैं, क्योंकि इसमें इन धातुओं में विकरण प्रत्यय लगते हैं। तो देखिए लट लकार वर्तमान काल का नियम देखेंगे। अति, अतः, अंति, असि, अथः, अथ, आमी, आवह, आमः। ये प्रथम पुरुष है, मध्यम पुरुष है, ये उत्तम पुरुष है। अब हम देखेंगे पठ को, इसमें केवल मिला देना है। पठ का ठा हलंत है और हलंत ठा को यदि अ से मिलाएँगे तो क्या बनेगा? पठति। इस तरह से बनेगा पठति, पठति, पठतः, पठन्ति। इससे मिलाएँगे तो पठसि, पठथः, पठथ। उत्तम पुरुष में मिलाएँगे तो पठामि, पठावह, पठामः। इस तरह से गम, गम धातु को गच्छ हो जाता है, इसको मिलाएँगे तो गच्छति, गच्छतः, गच्छन्ति, गच्छसि, गच्छथः, गच्छथ, गच्छामि, गच्छावः, गच्छामः। प्रच्छ, प्रच्छ को पृच्छ हो जाता है, हलंत है तो पृच्छति, पृच्छतः, पृच्छन्ति, पृच्छसि, पृच्छथः, पृच्छथ, पृच्छामि, पृच्छावः, पृच्छामः। लिख का देखेंगे, लिखति, लिखतः, लिखन्ति, लिखसि, लिखतः, लिखत, लिखामि, लिखावः, लिखामः। खाद का खादति, खादतः, खादन्ति, खादसि, खादथः, खादत, खादामि, खादावः, खादामः। सारी धातुओं के रूप इस नियम के अनुसार हम चला सकते हैं। एक और देखेंगे, हस का चलाएँगे तो हसति, हसतः, हसंति, हससि, हसथः, हसथ, हसामि, हसावः, हसामः। अब हम लोट लकार का देखेंगे। आप शेष धातुओं के रूप इसी के अनुसार लिख सकते हैं।
लोट लकार आज्ञार्थक। पठ का देखेंगे इसमें, अतु से मिलाएँगे तो क्या बनेगा? पठतु। अताम से मिलाएँगे पठताम, अंतु से मिलाएँगे तो पठंतु। इस प्रकार पठतु, पठत आप पढ़ो, पठताम आप दोनों पढ़ो, पठंतु आप सब पढ़ो। पठ तुम पढ़ो, पठतम तुम दोनों पढ़ो, पठत तुम सब पढ़ो, पठानी मैं पढ़ूं, पठाव हम दोनों पढ़ें, पठाम हम सब पढ़ें। गम को गच्छ हो जाएगा तो गच्छतु, गच्छताम, गच्छन्तु, गच्छ, गच्छतम, गच्छत, गच्छानि, गच्छाव, गच्छाम। लिख का लिखतु, लिखताम, लिखन्तु, लिख, लिखतम, लिखत, लिखानि, लिखाव, लिखाम। खाद का खादतु, खादताम, खादन्तु, खाद, खादतम, खादत, खादानि, खादाव, खादाम। पृच्छ का तो पृच्छ हो जाएगा इसमें भी, पृच्छतु, पृच्छताम, पृच्छन्तु, पृच्छ, पृच्छतम, पृच्छत, पृच्छानि, पृच्छाव, पृच्छाम। शेष अन्य धातुओं के रूप आप अपने से इस नियम के अनुसार लोट लकार में भी लिख सकते हैं। लंग लकार भूतकाल देखेंगे, इसका नियम है अत, अताम, अन, अह, अतम, अत, अम, आव, आम। इसमें यह ध्यान रखना है क्रिया के पहले आ लगा देना है। जैसे यह पठ है तो हम लिख देंगे अपठ और फिर इससे मिला देंगे, अत से मिलाएँगे तो अपठत, अताम से मिला अपठताम, अपठन, अपठः, अपठतम, अपठत, अपठः, अपठतम, अपठ, अपठम, अपठाव, अपठाम। इस प्रकार से यह भूतकाल में इसका, इसको लिखना, धातु के, धातुओं के रूप लिखना हमने सीखा। अन्य धातुओं के भी हम रूप इसके अनुसार देखेंगे। जैसे गम को गच्छ हो जाएगा, उस गच्छ के पहले भी आ लगा दिया तो अगच्छत, अगच्छताम, अगच्छन, अगच्छः, अगच्छतम, अगच्छत, अगच्छम, अगच्छाव, अगच्छाम। पृच्छ को पृच्छ हो जाएगा और पृच्छ का भी आ, आ लगाने के बाद अपृच्छत, अपृच्छताम, अपृच्छन, अपृच्छः, अपृच्छतम, अपृच्छत, अपृच्छम, अपृच्छाव, अपृच्छाम। खाद का अखादत, अखादताम, अखादन, अखादः, अखादतम, अखादत, अखादम, अखादाव, अखादाम। भूतकाल में इस नियम के अनुसार आप अनेक धातु, धातुओं के रूप निर्माण कर सकते हैं अत्यंत सरलता के साथ।
विधिलिंग लकार चाहिए अर्थ में। एत एताम एयुः, एह एतम एत, एयम एव एम। पठ का देखेंगे। पठेत पठेताम पठेयुः, पठेह पठेतम पठेत, पठेयम पठेव पठेम। उसी तरह से गम का गच्छ हो जाएगा, गच्छेत गच्छेताम गच्छेयुः, गच्छेह गच्छेतम गच्छेत, गच्छेयम गच्छेव गच्छेम। और भी पृच्छ का पृच्छेत पृच्छेताम पृच्छेयुः, पृच्छेह पृच्छेतम पृच्छेत, पृच्छेयम पृच्छेव पृच्छेम। इसके अनुसार पृच्छ को पृच्छ हो जाता है। लिख लिखेत लिखेताम लिखेयुः, लिखेह लिखेतम लिखेत, लिखेयम लिखेव लिखेम। अन्य धातुओं के रूप आप इस नियम के अनुसार विधिलिंग में भी चला सकते हैं। लृट लकार भविष्यकाल। कुछ धातुएँ सेट होती हैं जिसमें ई लगता है और कुछ अनिट होती हैं जिसमें इट नहीं लगता। यह सेट धातुएँ हैं, इसलिए हमने इट लगा के यह नियम लिखा है। देखें, इष्यति इष्यतः इष्यन्ति, इष्यसि इष्यथः इष्यथ, इष्यामि इष्यावः इष्यामः। जैसे पठ का तो पठिष्यति पठिष्यति मिला देंगे इसमें इष्यति के साथ, तो पठिष्यति पठिष्यतः पठिष्यन्ति, पठिष्यसि पठिष्यथः पठिष्यथ, पठिष्यामि पठिष्यावः पठिष्यामः। यहाँ ध्यान रखेंगे, यहाँ यह यही वाला सा है षटकोण वाला। अब कुछ अनिट धातुएँ हैं जिसमें इट नहीं लगता, जैसे प्रक्ष, यह अनिट धातु है तो उसके रूप इस तरह से चलेंगे। प्रक्ष्यति प्रक्ष्यतः प्रक्ष्यन्ति, प्रक्ष्यसि प्रक्ष्यथः प्रक्ष्यथ, प्रक्ष्यामि प्रक्ष्यावः प्रक्ष्यामः। इन बाकी धातुओं के इसमें मिला देंगे, जैसे गमिष्यति गमिष्यतः गमिष्यन्ति, गमिष्यसि गमिष्यथः गमिष्यथ, गमिष्यामि गमिष्यावः गमिष्यामः।
अस धातु। अस धातु अदादिगण में पठित है। अदादिगण में विकरण प्रत्यय का लोप हो जाता है, इसलिए इसका विकरण शून्य माना जाता है। अदादिगण में लट, लोट, लंग और विधिलिंग में धातु और तिंग प्रत्ययों का साक्षात संबंध पाया जाता है। धातु और प्रत्यय के बीच में कोई विकरण प्रत्यय नहीं लगता। जैसे देखेंगे, अस धातु है तो उसके रूप सीधे प्रत्ययों से जुड़ जाएँगे, इसलिए हम देखेंगे लट लकार में अस्ति स्तः संति, असि स्थः स्थ, अस्मि स्वः स्मः। यह लट लकार वर्तमान काल के रूप है। लोट लकार आज्ञार्थक, अस्तु अस्ताम संतु, एधि स्तम स्ता, असानी असाव असाम। लंग लकार भूतकाल, आसीत आस्ताम आसन, आसीः आस्तम आस्त, आसम आस्व आस्म। विधिलिंग लकार स्यात् स्याताम स्युः, स्याः स्यातम स्यात्, स्याम स्याव स्याम। लृट लकार में अस धातु को भू हो जाता है तो भू के अनुसार इसके रूप लृट लकार में चलते हैं। जैसे भविष्यति भविष्यतः भविष्यन्ति, भविष्यसि भविष्यथः भविष्यथ, भविष्यामि भविष्यावः भविष्यामः। शक धातु स्वादिगण में पठित है। इस गण की धातुओं में तिंग प्रत्ययों के पूर्व स्नु नु विकरण लगता है। सामान्यतया इस प्रक्रिया के अनुसार रूप चलते हैं। प्रक्रिया यह है, देखें लट लकार में नोति नुतः नुवन्ति, नोसि नुथः नुथ, नोमि नुवः नुमः। ऐसे शक का इसमें मिला देंगे। शक्नोति शक्नुतः शक्नुवन्ति, शक्नोसि शक्नुथः शक्नुथ, शक्नोमि शक्नुवः शक्नुमः। उसी तरह से आपका भी लोट लकार में देखेंगे आज्ञार्थक नोतु नुताम नुवन्तु, नुहि नुतम नुत, नवानी नवाव नवाम। तो शक्नोतु शक्नुताम शक्नुवन्तु, शक्नुहि शक्नुतम शक्नुत, शक्नवानी शक्नवाव शक्नवाम। लंग लकार भूतकाल में इसका नियम देखेंगे। नोत नुताम नुवन, नोह नुतम नुत, नवम नुव नुम। इसमें आ लगा देंगे पहले, शक के पहले आ, तो अशक्नोत अशक्नुताम अशक्नुवन, अशक्नोह अशक्नुतम अशक्नुत, अशक्नवम अशक्नुव अशक्नुम। आपका भी इसी के अनुसार चलेगा।
विधि लंग विधिलिंग लकार में देखेंगे, नुयात नुयाताम नुयुः, नुयाह नुयातम नुयात, नुयाम नुयाव नुयाम। तो शक का शक्नुयात शक्नुयाताम शक्नुयुः, शक्नुयाह शक्नुयातम शक्नुयात, शक्नुयाम शक्नुयाव शक्नुयाम। उसी तरह से आपका भी। लृट लकार भविष्य काल अर्थ में। इसका नियम है स्यति स्यतः स्यन्ति, स्यसि स्यथः स्यथ, स्यामि स्यावः स्यामः। शक का ये रूप इस तरह से सक्षति सक्षतः सक्षन्ति, सक्षसि सक्षतः सक्षत, सक्षामि सक्षावः सक्षामः। आपका इसमें मिला देंगे आपस्यति आपस्यतः आपस्यन्ति, ये रूप है। आपस्यति आपस्यतः आपस्यन्ति, आपस्यसि आपस्यतः आपस्यथ, आपस्यामि आपस्यावः आपस्यामः। बोध प्रश्नाः। अधोलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पठ धातु लृट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में रूप होगा पठिष्यति। गम धातु लंग लकार उत्तम पुरुष एक वचन रूप क्या होगा? देखेंगे रूप अगच्छम। प्रच्छ धातु लट लकार मध्यम पुरुष द्विवचन रूप पृच्छथा। ज्ञास्यति किस लकार का रूप है? लट लकार, विधिलिंग लकार या लृट लकार अथवा लोट। तो इस यह लृट लकार का रूप है। गच्छेत रूप किस लकार का है? लृट, लोट, लंग या विधिलिंग। तो यह गच्छेत विधिलिंग लकार का रूप है। गृह कार्यम। बताए गए नियमों के अनुसार दस दस धातु रूप लिखें। आप लोगों को कम से कम दस धातु रूप लिखना है, जिससे कि आपको फिर धातु रूप ये परस्मैपदी कभी नहीं भूलेंगे और आप सरलता से इन रूपों को सीख जाएंगे। आज की क्लास में हम लोग इतना ही पढ़ेंगे। आज का दिन सभी के लिए मंगलमय हो। अन्य क्लास दूसरे दिन पुनः मिलामः। धन्यवादः।